Good morning friends, कैसे हैं आप लोग, स्वागे था आपका मेरे इस चैनल में Friends, आज हम बात करने वाले हैं मेथी दाने की फायदे और नुपसाम के बारे में Friends, हम सब मेथी दाने का उपयोग सबजी बिनाने में तो करते ही हैं मेथी दाने सबजी का सवाद बढ़ा देता है साथ ही हमारे सवास्ता को भी ठीक रखता है मेथी दाने की सबजी भी बनाए जाती है जो स्वादिश होने के साथ साथ सवास्ता के लिए भी बहुत फायदे मन्द होती है Friends, मेथी दाने में बहुत से औशब्दिया गुन है और यह 48 तरह की बीमारियों को ठीक करने में काम आती है जिसमें से कुछ हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Friends, मेथी दाना क्या है? यह एक जड़ी बुटी है जिसका सवाद कुछ कड़बा होता है और इसका उपयोग उशद्दी बनाने में भी किया जाता है मेथी दाना पकने पर बहुत ही अच्छा सवाद देता है इसमें बहुत से उशद्द्य अगुन होते हैं जिससे यह कई तरह की बीमारियों को ठीक करने में काम आता है तो आज़े देखते हैं मेथी दाने को शद्यगुन क्या क्या है मेथी दाने बहुत से हेल्थी न्यूट्रियंट पाए जाते हैं जैसे कि प्रोटीन, कर्भोहेडरेट, आइरन, मेगनीज, कोपर, विटामिन B6 और फैट फ्रेंट्स जो लोग हाई ब्लड प्रेस्टर से प्रेशान हैं उनके लिए बीगी मेथी बहुत फायदेमन होती है रात में सोयबीन और मेथी को पानी में बिगोकर रखें और अगले दिन 5 ग्राम सुबह और शाम इसे लेना शुरू कर दें इसे ब्लड सर्कुलेशन ठीक होगा और ब्लड प्रेशर में भी रात मिलेगी तवचा और बालों के लिए अगर आपको मुहासों की समस्चा है और आपके हेर फोल भी होता है तो बालों में मेथी दानों का पेश्ट बना कर लगाएं इससे बल मजबूत बनेंगे और जल्दी स्फेद भी नहीं होंगे शुगर की बिमारी में मेथी के दानों में मुझूल सुल्यूबल फाइबर ब्लड शुगर को कुंट्रोल करके टाइबटीज को नियंत्रित कर मेथी का सेवन से शुरीर में कार्बोहेडरेट का अब्सरप्शन भी कम हो जाता है इससे बलड शुगर लेवल कम होने में मदद मिलती है फ्रेंट्स बावसीर के लिए बावसीर एक गंबीर बिमारी है जिसमें रोगी को बहुत प्रिशानी होती है मेथी और सुएबीन को रात में बिगो कर अगले जिल सुबह इसका रस लें इससे आपको बावसीर में फायदा मिलेगा वजन गटाने मे फ्रेंट्स बीगी मेथी बहुत जल्दी वजन गटाने का काम करती है अगर आप सुबह के समय रात में बिगोई हुई मेथी के पानी का सेवन करते हैं तो इससे वजन तो गटेगा ही साथ ही आपको किसी भी तरह की कोई बिमारी नहीं लगेगी हड्डियों की समस्य में राहत फ्रेंट्स मेथी के दाने हड्डियों की समस्य में भी रहात देते हैं रात में दाने भीगोकर रखने से इसके गुन और भी बढ़ जाते हैं इसलिए कोशिश करें कि इसे भीगोने के बाद ही खाएं बालों का जरना फ्रेंट्स मेथी के बीज में प्रोटीन की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो बालों के लिए जुरूरी होता है इसमें गंजेपन बालों का पतला होना और बालों के जड़ने का इलाज करने में मदद मिल सकती है इसके अलावा मेथी में लेजिसी थीन भी पाया जाता है जो बालों को प्राक्तिक रूप से मजबूत बनाने के साथ ही मौस्चराइज करने का काम करता है दोस्तों अब हम बात करेंगे कब और कैसे मेथी का सेवन करें नमबर एक मेथी के दानों को एक-दो मिनिट के लिए मत्यम आज पर भून ले और फिर इसे सबजी या सलाद के उपर डाले इसे दोपहर या रात के खाने में इस्तमाल कर सकते हैं नमबर दो एक चम्मच मेथी के दानों को रात पर पानी में भिगोकर रखें और अगली सुबह एक गिलास पानी के साथ इसका सेवन करें जिस पानी में मेथी के दानों को भिगोया था आप सुबह खाली पेट उसका भी सेवन कर सकते हैं मेथी के दानों को रात पर पानी में भिगो कर रखने के बाद एक कपड़े में बांध कर रख दें कुछ दिन ऐसे ही रखने के बाद मेथी के दाने अंकुरित हो जाएंगे फिर इसका सुबह शेवन किया जा सकता है इससे आपको भरपूर पोस्टिक न्यूटेंट मिलेंगे नमबर चार मेथी के पराठे और रोटिया बनाकर इसका सेवन किया जा सकता है इसके प्राठे को सुबह के नास्ते में लिया जा सकता है जो बहुत ही रहल्थी और टेस्टी होते है नमबर पांच मेथी दाने के हरबल चाय भी पी जा सकती है पानी में मेथी के दाने डाल कर उसे उबाल ले सवाद के लिए इसमें निम्बू और शैद मिला सकते है इसे शुबह और साम पिया जा सकता है दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि मेथी दाने के कुछ साइड इफेक्ट मेथी में एंटी हाइपरटैंसिव इफेक्ट पाया जाता है जो blood pressure को कम कर सकता है इसलिए जिनके शरीर का blood pressure कम राता है उन्हें इसके सेवन से बचना चाहिए फ्रेंस गरवती महिला को इसका सेवन से बचना चाहिए अगर फिर भी उन्हें मेथी खानी है तो इस समद्ध में डोक्टर की स्लाह जुरूर ले बच्चों के लिए मेथी दाने को शुक्चित नहीं माना गया है इसे खाने से दस लग सकते हैं क्योंकि इसमें उनकी मस्तिक्ष की सम्ता पर असर पड़ता है इसलिए बेटर यही है कि मेथी से बने सप्प्लिमेंट्स बच्चों को ना दे बेशक मेथी के दाने दिखने में छोटे से होते हैं लेकिन इसके फाइदे अनेक हैं इसलिए अब देरी कि यह बिना मेथी को अपनी दिन्चर्र में शामिल करें ध्यान रहें कि इन सीमित और नेमित रूप से खाएं और अच्छी सेहत को पराप्ट करें हम उम्मीद करते हैं हमारे द्वारादी की जानकारी आपके लिए फायदिमन साबित होगी अगर ऐसा है तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस चैनल पे आने वादी हर अपडेड आपको सभी समय पे मिलती रहे तो फ्रेंस मिलती हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तेक के लिए इजाज़त थैंक यू